नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है रवि और आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel study with Ravi पर। फ्रेंड्स, आज हम इस वीडियो में उत्तराखंड करंट अफेयर्स 2023 की छठी क्लास पढ़ने वाले हैं, जिसमें दोस्तों सभी इंपॉर्टेंट और सिलेक्टेड क्वेश्चन शामिल किए गए हैं। फ्रेंड्स, हम उत्तराखंड के अलावा नेशनल और इंटरनेशनल करंट अफेयर्स के क्वेश्चन भी पढ़ेंगे, जो आपके आने वाले एग्जाम्स में सीधे पूछे जा सकते हैं। तो चलिएगा स्टार्ट करते हैं दोस्तों आज के अपने पहले क्वेश्चन से। और पहला क्वेश्चन रहेगा कि हाल ही में ल्यूमिनस पावर टेक्नोलॉजी ने पहली ग्रीन सोलर पैनल फैक्ट्री कहाँ स्थापित करने की घोषणा की है? तो यह घोषणा दोस्तों उत्तराखंड राज्य में स्थापित करने की की गई है। राइट आंसर है ऑप्शन ए। तो याद रखिएगा कि उत्तराखंड के रुद्रपुर शहर में दोस्तों ग्रीन सोलर पैनल फैक्ट्री स्थापित की जाएगी, जो कि देश की अपनी तरह की पहली फैक्ट्री रहेगी, जिसका संचालन ग्रीन एनर्जी से किया जाएगा। ग्रीन एनर्जी दोस्तों वह एनर्जी होती है जैसे पवन ऊर्जा, सौर ऊर्जा, ठीक है। और फ्रेंड्स, इसमें एनर्जी उत्पादन करने की जो क्षमता रहेगी तो वह प्रति वर्ष 500 मेगावाट की रहेगी। महत्वपूर्ण प्रश्न है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, बताइएगा आंसर कि हाल ही में पंद्रहवें हॉकी विश्व कप 2023 का खिताब किस देश ने जीता है? तो यह खिताब दोस्तों जर्मनी देश ने जीता है। राइट आंसर है ऑप्शन बी। जर्मनी ने बेल्जियम को हराकर पंद्रहवें हॉकी विश्व कप 2023 का खिताब अपने नाम किया। इस आ, कप का आयोजन जो किया गया दोस्तों तो वह उड़ीसा राज्य में किया गया था, उड़ीसा के कलिंगा और बिरसा मुंडा स्टेडियम में, ठीक है। जब अगर आपसे पूछा जाए कि पहला हॉकी विश्व कप कब खेला गया, तो यह दोस्तों 1971 में खेला गया था, ठीक है। अगर आपसे पूछा जाए कि अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ का मुख्यालय कहाँ स्थित है, तो यह मुख्यालय दोस्तों लुसाने स्विट्जरलैंड में स्थित है, जिसकी स्थापना 1924 में की गई थी। फ्रेंड्स, पंद्रहवें हॉकी विश्व कप में भारत का स्थान नवा रहा है, जबकि दूसरा स्थान बेल्जियम, तीसरा स्थान नीदरलैंड देश का रहा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि 31 जनवरी 2023 को राष्ट्रीय महिला आयोग द्वारा कौन सा स्थापना दिवस मनाया गया? फ्रेंड्स, राष्ट्रीय महिला आयोग के द्वारा इकतीसवां स्थापना दिवस 31 जनवरी को मनाया गया। अगर आपसे पूछा जाए कि राष्ट्रीय महिला आयोग की स्थापना किस वर्ष की गई, तो इसकी स्थापना 1990 के अधिनियम के द्वारा 31 जनवरी उन्नीस सौ बयानवे में की गई, जिसकी पहली अध्यक्ष रही जयंती पटनायक और वर्तमान में दोस्तों राष्ट्रीय महिला आयोग की अध्यक्ष हैं रेखा शर्मा।
फोर्थ क्वेश्चन है फ्रेंड्स, बताना है कि हाल ही में न्यायाधीशों के एक पैनल द्वारा गणतंत्र दिवस 2023 परेड में सर्वश्रेष्ठ झांकी किसे घोषित किया गया? तो उत्तराखंड की मानसखंड झांकी को दोस्तों सर्वश्रेष्ठ झांकी घोषित किया गया है। महत्वपूर्ण प्रश्न है उत्तराखंड के सभी एग्जाम्स के दृष्टिकोण से। तो याद रखिएगा कि उत्तराखंड की मानसखंड झांकी को दोस्तों पहला स्थान मिला है 2023 की गणतंत्र दिवस परेड में। ठीक है, ये देखिए न्यायाधीशों के पैनल के द्वारा मिला। ठीक है, एक जो दोस्तों होता है माई जीओवी के द्वारा जो सर्वश्रेष्ठ झांकी घोषित की गई तो वह दोस्तों गुजरात की झांकी को घोषित किया गया। गुजरात की झांकी दोस्तों सोलर एनर्जी पर आधारित थी। देखिए क्वेश्चन है कि भारत का पहला पूर्ण रूप से सौर ऊर्जा से संचालित गांव कौन सा है? तो वह दोस्तों गुजरात का मोडेरा गांव है। ठीक है, तो इसी पर गुजरात की झांकी आधारित थी, जिसे माई जीओवी ने पहला स्थान दिया है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों कि भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण द्वारा किस योजना को प्रतिस्थापित कर स्मारक मित्र योजना को लॉन्च करने की घोषणा की है? तो राइट आंसर है ऑप्शन सी, धरोहर गोद ले योजना। धरोहर गोद ले योजना को हटाकर दोस्तों स्मारक मित्र योजना को लॉन्च किया गया है भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण के द्वारा। क्वेश्चन है दोस्तों कि भारतीय पुरातत्व का जनक किसे कहा जाता है? तो फ्रेंड्स कनिंघम को भारतीय पुरातत्व का जनक बोला जाता है। ठीक है, ये जो दोस्तों स्मारक मित्र योजना जो शुरू की गई, ठीक है, तो यह 27 सितंबर 2022 से शुरू की गई है, जबकि धरोहर गोदले योजना जो शुरू की गई थी तो यह 27 सितंबर 2017 को शुरू की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मसूरी में स्थित जॉर्ज एवरेस्ट हाउस का लोकार्पण किसके द्वारा किया गया? राइट आंसर है ऑप्शन बी सतपाल महाराज। सतपाल महाराज जो वर्तमान में उत्तराखंड के पर्यटन और पीडब्ल्यूडी मंत्री हैं, ठीक है, इन्हीं के द्वारा जॉर्ज एवरेस्ट हाउस का लोकार्पण किया। Friends George house Everest Mussoorie में स्थित है। सातवां क्वेश्चन है और महत्वपूर्ण प्रश्न है कि आत्मनिर्भर उत्तराखंड मिशन पूरा करने का लक्ष्य किस वर्ष को रखा गया? सही आंसर है ऑप्शन सी 2025। 2025 तक दोस्तों उत्तराखंड राज्य आत्मनिर्भर राज्य बन जाएगा। अगला क्वेश्चन है और महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों यह भी कि उत्तराखंड के चमोली जनपद के विकास खंड घाट का नाम बदलकर क्या रखा गया? राइट आंसर है ऑप्शन बी नंदानगर। नंदानगर दोस्तों नया नाम रखा गया है घाट विकास खंड का, जो कि चमोली जनपद में स्थित है। देखिए जो नंदानगर नाम रखा गया तो यह 1 अप्रैल 2022 को आधिकारिक तौर पर रखा गया। इसकी दोस्तों काफ़ी वर्षों पहले से मांग की गई थी। जो स्थानीय लोग थे तो वह घाट जो शब्द है तो इसे अपशगुन मानते थे, मतलब एक अशुभ शब्द मानते थे, जिस कारण प्रतिवर्ष इसका विरोध किया जाता था। ठीक है, और नया नाम किया गया नंदा नगर। नेक्स्ट क्वेश्चन है और महत्वपूर्ण प्रश्न है यह भी दोस्तों कि forest survey of India report 2021 के अनुसार 2019 की तुलना में 2021 में कितने वन आच्छादित क्षेत्र में वृद्धि हुई है? सही आंसर है ऑप्शन ए 2.09 वर्ग किलोमीटर। फ्रेंड्स 2021 की वन रिपोर्ट के अनुसार उत्तराखंड राज्य में 2.09 वर्ग किलोमीटर वन क्षेत्र की वृद्धि हुई है। फ्रेंड्स 2019 में जो यह क्षेत्र था तो चौबीस हज़ार तीन सौ तीन पॉइंट जीरो चार वर्ग किलोमीटर था और 2021 में बढ़कर चौबीस हज़ार तीन सौ पाँच पॉइंट वन थ्री वर्ग किलोमीटर हो गया है। ठीक है, तो याद रखिएगा कि 2.09 वर्ग किलोमीटर की बढ़ोतरी हुई है। दसवां प्रश्न है, रुक्मणी देवी को आइकॉनिक मदर टेरेसा पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया गया। इनका संबंध किस जनपद से है? तो इनका संबंध दोस्तों चमोली की दसोली ब्लॉक से है। तो राइट आंसर है ऑप्शन सी। फ्रेंड्स इन्हें यह पुरस्कार कोरोना काल में मानवीय सेवाएं देने के कारण दिया गया है। अगला क्वेश्चन है कि एम्स में एक जंग लड़ते हुए पुस्तक के लेखक कौन हैं? राइट आंसर है ऑप्शन डी रमेश पोखरियाल निशंक। रमेश पोखरियाल निशंक की प्रसिद्ध पुस्तक है जो हाल ही में प्रकाशित की गई है, एम्स में एक जंग लड़ते हुए। बारहवां क्वेश्चन है दोस्तों कि स्वास्थ्य सेवाओं को बेहतर बनाने के लिए राज्य में एयर एम्बुलेंस सेवा का शुभारंभ किया गया। तो यह शुभारंभ दोस्तों चमोली से किया गया है। सही आंसर है ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि उत्तराखंड में पारिवारिक पेंशन का नया नाम क्या रखा गया है? तो सही आंसर है ऑप्शन ए सम्मान पेंशन। सम्मान पेंशन नया नाम रखा गया पारिवारिक पेंशन का। ठीक है, तो याद रखिएगा ऑप्शन ए राइट रहेगा।
चौदहवां क्वेश्चन है कि 30 जनवरी 2023 को राष्ट्रपिता महात्मा गांधी की कौन सी पुण्यतिथि मनाई गई? सही आंसर है ऑप्शन बी पिछहत्तरवीं। पिछहत्तरवीं पुण्यतिथि मनाई गई है 30 जनवरी 2023 को। अगर आपसे पूछा जाए कि फ्रेंड्स महात्मा गांधी की हत्या किस वर्ष की गई थी, तो इनकी हत्या 30 जनवरी 1948 में नाथूराम गोडसे के द्वारा बिरला हाउस दिल्ली में की गई थी। ठीक है, इनका जन्म हुआ 2 अक्टूबर अठारह सौ उनहत्तर को। ठीक है, और देखिए एक क्वेश्चन है और महत्वपूर्ण प्रश्न है कि 2 अक्टूबर को प्रत्येक वर्ष अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस मनाया जाता है, जो कि दोस्तों यूएनए के द्वारा 2007 में घोषणा की गई थी। तो याद रखिएगा कि यूएनओ के द्वारा दोस्तों 2 अक्टूबर 2007 को घोषणा की गई थी कि 2 अक्टूबर को प्रत्येक वर्ष अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस मनाया जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि उत्तराखंड में होम स्टे योजना किस देश के मॉडल पर तैयार की गई है? तो यह योजना दोस्तों इटली देश के मॉडल पर तैयार की गई है। तो राइट आंसर है ऑप्शन बी। ठीक है, तो दोस्तों ये थे आज के हमारे 15 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो सभी सिलेक्टेड और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे। आज का आपका होमवर्क रहेगा, बताना है फ्रेंड्स कमेंट करके कि मायावती आश्रम उत्तराखंड के किस जनपद में स्थित है? चमोली, चंपावत, रुद्रप्रयाग, पिथौरागढ़। ठीक है, महत्वपूर्ण प्रश्न है, कमेंट करके जरूर आंसर बताइएगा। साथ में बताइएगा दोस्तों आज की क्लास आपको कैसी लगी। I hope आपको जरूर पसंद आई होगी। सभी क्वेश्चन सिलेक्टेड थे जो कि आपके एग्जाम में सीधे पूछे जाएंगे। ठीक है, तो चलिएगा मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्लास के साथ। तब तक के लिए bye, thank you so much for watching, जय हिंद।